मिलम ग्लेशर के और 3 सितंबर को रवाना हुआ इस दौरान तृतियों कुमाओ के बहादूर जवानों ने 301 किलोमेटर की दूरी सैक्लिंग द्वारा थेकी और करीबन 500 किलोमेटर की दूरी पैदल यादरा द्वारा थेकी गई इस दौरान हमने पंचा चूली के कुछ खरीबी अलाके और मिलम ग्लेशर को चुआ इस दौरान अपनी यात्रा के दौरान हमने अपने पुराने सेना वरित सैनिको और वीर नारी की परिशानियों को जाना और जिस जो मुमकिन जो संभव मुमकिन साहिता हम उन्हें दे सकते हमने वो दी आज उन्हें तारीक शेरिंडे के इस अफसर पर हमने यह फैसला लिया कि आज के दिन इस समारों का फ्लैगे इन होगा और सफलता पूर्वक यह इविंट पूरा हुआ हुआ जा कर रहे हैं कर रहे हैं कर रहे हैं